Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में उत्तराखंड की सीरीज चलाई जा रही है जिसका आज ये तीसरा चैप्टर है। और दोस्तों हमारा जो टॉपिक चल रहा था वह चल रहा था उत्तराखंड का भूगोल, जिसमें हमने पहले चैप्टर में पढ़ा था उत्तराखंड की स्थितियाँ, उत्तरा-, उत्तराखंड की अक्षांश स्थिति, उत्तराखंड की देशांतरी स्थिति, जितनी भी स्थितियाँ बनती थी हमने वहाँ से उसका संपूर्ण अध्ययन किया था। और जो दूसरे चौ-, दूसरे चैप्टर में हमने पढ़ा था उत्तराखंड का क्षेत्रफल, उत्तराखंड का विस्तार, उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्रों का विस्तार और उत्तराखंड के जितने भी र-, जनपद थे उनकी स्थापना वर्ष का जो क्रम था, उनको याद करने के जो तरीके थे वो सारे के सारे मैंने वहाँ पर आपको बताए थे। और दोस्तों आज का जो हमारा चैप्टर है वह है उत्तराखंड की अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ और उत्तराखंड की अंतर्राज्यीय सीमाएँ। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ और अंतर्राज्यीय सीमाएँ क्या होती हैं पहले मैं ये बता देता हूँ आपको, उसके बाद हम लोग शुरू करेंगे। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ वह होती हैं जो किसी देश के साथ अपनी सीमा बनाती हैं और अंतर्राज्यीय सीमाएँ वह होती हैं जो अपने ही देश में किसी राज्य के साथ सीमा बनाती हैं, इनको स्टेट बॉर्डर भी कहते हैं। और दोस्तों एक बात और बता दूं, अगर आप टेलीग्राम ग्रुप से अगर ज्वाइंट होना चाहते हैं, जहां आप टेस्ट देना चाहते हैं, जहां टेस्ट सीरीज चलाई जाती है उत्तराखंड की ज्योग्राफी की, हिस्ट्री की, तो आपको लिंक नीचे दे दिया गया है, आप उसमें जाके ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं उत्तराखंड का भूगोल Chapter-3। तो देखिए सबसे पहले हम लोग दिशाओं के बारे में जान लेते हैं। देखिए पूरब दिशा है, पश्चिम दिशा है, उत्तर दिशा है, दक्षिण दिशा है। भूगोल में तो दोस्तों दिशाओं का ही खेल है। चलिए ठीक है, अब देखिए हम लोग सबसे पहले ये जान लेते हैं कि उत्तराखंड के, उत्तराखंड का जो पूर्वी भाग है वहाँ पर कौन सा देश स्थित है या फिर वहाँ कौन सा देश उत्तराखंड से अपनी सीमा बनाता है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है या फिर अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं पूरब से। तो पूरब में देखिए हमारा पूरब ये है, तो पूरब में कौन सा देश भारत, सॉरी, कौन सा देश उत्तराखंड से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो पूरब में जो नेपाल देश है वह उत्तराखंड से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है और इस अंतर्राष्ट्रीय सीमा का आधार क्या है, वह है काली नदी। चलिए ठीक है, इतना आपने जान लिया है। दूसरा देखते हैं, हम आते हैं उत्तर में। देखिए दोस्तों मैं एक आपको एक ही बार में सब कुछ नहीं बताऊंगा, एक मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अभी मैंने काली नदी के बारे में आपको हल्का सा बताया है, इसके आगे मैं भी थोड़ा और बताऊंगा। पहले आप बस जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ ना, आप बस वैसे ही समझिए और मैप की सहायता से पढ़िए, कभी भी इन चीज़ों को नहीं भूलेंगे। चलिए ठीक है, हम उत्तर की ओर बढ़ते हैं। उत्तर की दिशा में जब हम जाएंगे तो हम यहाँ देखेंगे जो उत्तराखंड का जो उत्तरी भाग है वहाँ पर जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनती है वह बनती है चीन से, जो कि तिब्बत, जो ये तिब्बत का क्षेत्र है जो कि इसमें चीन के नियंत्रण में है। तो हम कह सकते हैं कि चीन से जो उत्तराखंड की उत्तरी भाग की सीमा बनती है वह अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, किसके बीच में, चीन और उत्तराखंड के बीच में। अब हम देखेंगे इसका आधार क्या है, इसका आधार क्या है, हिमालय। आ, यहाँ पर देखिए जब भारत का ऐसे मैप देखते हैं दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर एक, एक मिनट हम ज़रा सही से इसको बनाएंगे फिर देखेंगे। देखिए ये है हमारा भारत का मैप, इस तरीके से कुछ आता है और यहाँ पर उत्तराखंड है और यहाँ पर हिमालय की स्थिति है। तो यहीं पर हमारा भी उत्तराखंड भी स्थित है इस हिमालय की जगह में। तो यही हिमालय जो है वह भारत और चीन के मध्य जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसका आधार है। चलिए ठीक है, अब हम बढ़ते हैं पश्चिम की तरफ। पश्चिम दिशा हमारी कौन सी हो जाएगी? पश्चिम दिशा हो जाएगी हमारी ये वाली। तो पश्चिम में है हमारा हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश से यहाँ पर हमारी बनेगी अंतर्राज्यीय सीमाएँ, क्योंकि हिमाचल प्रदेश भारत का ही एक राज्य है, तो यहाँ पर बनेगी हमारी अंतर्राज्यीय सीमा। इसको हम स्टेट बॉर्डर भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे जो बॉर्डर का आधार बनेगा, एक अंतर्राज्यीय सीमा का आधार बनेगा, वह होती है टॉन्स नदी। टॉन्स नदी के द्वारा उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश अलग होते हैं। चलिए ठीक है, उसके बाद हम आएंगे दक्षिणी भाग में। दक्षिणी भाग में जो भारत है वह उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा बनाता है। कौन से भाग में? दक्षिण भाग में। और यहाँ पर जो, जो तराई का भाग है, इसी तराई के भाग द्वारा उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश एक दूसरे से अलग होते हैं। ठीक है, इतना आपने जान लिया। और इसी के साथ हम एक बात और याद रखेंगे कि उत्तराखंड जो हिमालयी क्षेत्र हैं उनमें कुमाऊं हिमालय के अंतर्गत आता है। अभी मैं आपको इसको बहुत डिटेल में बताऊंगा कि कुमाऊं क्षेत्र के अंदर, मतलब कुमाऊं हिमालय के अंतर्गत उत्तराखंड कैसे आता है, अभी मैं आपको बताऊंगा। पहले आप इतना समझिए कि उत्तराखंड का पूर्वी भाग में कौन सा देश है, पश्चिमी भाग में कौन सा कौन सा राज्य है, उत्तरी भाग में कौन सा देश है और दक्षिणी भाग में कौन सा राज्य है, और कहाँ से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बन रही है, कहाँ से अंतर्राज्यीय सीमा बन रही है, ये सब मैंने आपको बता दिया। चलिए साथ में एक चीज़ आपको और याद रखनी है दोस्तों कि जम्मू कश्मीर के दो केंद्र शासित प्रदेश बन जाने के कारण भारत में हिमालयी राज्यों की संख्या दस हो गई है। अपडेट कर लीजिए इस चीज़ को, कल वाली वीडियो में भी आपको मैंने बताया था। तो जम्मू कश्मीर के दो केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं, जिस कारण से अब वह हिमालयी राज्य नहीं रहा है। पहले ग्यारह हिमालयी राज्य थे जिसमें उत्तराखंड का स्थान था ग्यारहवां, लेकिन अब जैसे कि एक हिमालयी राज्य कम हो गया है तो हिमालयी राज्यों की संख्या हो गई है दस, तो उत्तराखंड का स्थान भी क्या आ जाएगा, उत्तराखंड अंतिम में ही था और अभी भी अंतिम में ही है, अर्थात दसवां स्थान। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो कुमाऊं हिमालय के बारे में मैंने आपको बताया था कि कुमाऊं हिमालय में उत्तराखंड किस प्रकार से स्थित है। तो इसके लिए हमको सबसे पहले जानना पड़ेगा हिमालय का प्रादेशिक विभाजन। यह आपको भूगोल में काफ़ी काम आएगा जब आप भूगोल पढ़ेंगे फिलहाल, और आपको यहाँ भी समझा दे रहा हूँ, यहाँ अगर आप समझ जाएंगे तो आगे आपको आसानी होगी। तो चलिए देखते हैं हिमालय का प्रादेशिक विभाजन हम लोग किस प्रकार से करते हैं। देखिए मैंने भारत का मैप बना रखा है, इससे तो आप सभी लोग परिचित हैं, और ये भी आप जानते हैं कि जो भारत में जो हिमालय की स्थिति है वो यहाँ पर है, उत्तर की ओर जो है यहाँ पर हिमालय का विस्तार है। तो ये देखिए हिमालय का विस्तार है, इतनी छोटी सी जगह में बताना सबको संभव नहीं है, इसलिए मैंने इस चीज़ को यहाँ पर बना दिया है। ये देखिए इसको अब हिमालय मान लेंगे, जो यहाँ पर जो चीज़ आ रही है ये देखिए जो हिमालय की स्थिति यहाँ पर आ रही है, एक मिनट में जरा अच्छे से बना दूँ। देखिए जो हिमालय की स्थिति यहाँ पर आ रही है, मैंने इस छोटे रूप को यहाँ पर बड़े रूप में लिख लिया है क्योंकि इतनी छोटी सी जगह में सब कुछ बताना असंभव है। तो चलिए ये हमारा हो गया हिमालय, हम इसको मान लेंगे क्या, हिमालय जो लाइन जा रही है रेड वाली, इसको मान लेंगे हम हिमालय। तो जो हिमालय का जो प्रादेशिक विभाजन है वह किस आधार पर किया गया है, वह किया गया है नदियों के आधार पर। दोस्तों ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में बन भी चुका है कि हिमालय का प्रादेशिक विभाजन किस आधार पर किया गया है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, आपका उत्तर होगा नदियों के आधार पर। अब वो किस प्रकार से किया गया है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये पूरब से हम लोग पश्चिम की दिशा है, ये पूरब क्षेत्र है, ये पश्चिम दिशा है। कैसे, ये देखिए ये पूर्वी क्षेत्र है और ये हिमालय को इस तरह से आएगा पश्चिमी क्षेत्र की ओर आएगा। ठीक है, अब देखिए तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं सिंधु नदी। सिंधु नदी मानसरोवर से यहाँ से निकलती है दोस्तों, मानसरोवर से, और ये कुछ इस तरह से जम्मू कश्मीर से बहकर इस तरह को इधर को ये आ जाती है। कौन सी, सिंधु नदी। सबसे पहले हम लोग याद रखेंगे सिंधु नदी। सिंधु नदी के बाद फिर एक नदी निकलती है, यहीं से निकलती है, और यह सतलज नदी। सतलज नदी हिमाचल प्रदेश से होते हुए दोस्तों इस प्रकार से निकलते हुए ये इस प्रकार से इसमें मिलती है। उसके बाद आती है काली नदी। चलिए पहले आप इन दो नदियों के बारे में हम लोग समझते हैं। तो जो ये सिंधु नदी है जो यहाँ से निकल रही है और जो ये सतलज नदी है जो यहाँ से निकल रही है, तो इनके बीच में पड़ने वाले भागों को हम क्या कहते हैं, कश्मीर हिमालय या फिर पंजाब हिमालय। आपको दोनों ही नाम याद रखने हैं, कश्मीर हिमालय और पंजाब हिमालय। अर्थात सिंधु नदी और सतलज नदी के मध्य पड़ने वाले भाग को हम क्या कहेंगे, कश्मीर हिमालय या फिर पंजाब हिमालय। चलिए ठीक है, इतना आपने जाना। अब हम लोग जान लेते हैं सतलज नदी और काली नदी के मध्य के क्षेत्र को। तो देखिए सतलज नदी जो है मैंने बताया था आपको, ये कुछ हिमाचल प्रदेश से यहाँ से होते हुए निकलती है, और जो काली नदी है वह बहती है उत्तराखंड में कुछ इस तरीके से इस वाले भाग में। तो देखिए अब देखिए हम इसको मैंने बड़े रूप में हम यह जान लेंगे, यहाँ पर सतलज नदी है और यहाँ पर काली नदी है, बीच में ही उत्तराखंड भी है। तो जो सतलज नदी है यहाँ पर और काली नदी के मध्य का जो भाग है उसको हम कहते हैं कुमाऊं हिमालय। ठीक हो गया, ये भी आप समझ गए होंगे। अब हम बढ़ते हैं काली नदी और तीस्ता नदी की ओर। तो काली नदी यहाँ पर है और तीस्ता नदी कुछ यहाँ पर से होके जाएगी। तो जो काली नदी और तीस्ता नदी के बीच का जो भाग होगा, काली नदी कहाँ से बह के जाएगी? काली नदी उत्तराखंड का जो सबसे पूर्वी छोर है वहाँ पर बहती है। कहाँ पर? चंपावत में, जिस पिथौरागढ़ से निकलती है, वहाँ से बॉर्डर बनाते हुए भारत और नेपाल का, चंपावत से यह जो है कि कहाँ, नेपाल में बहने शुरू हो जाती है शारदा के नाम से। ये मैं अभी आपको बताऊंगा थोड़ा बहुत। तो चलिए फिलहाल हम लोग जानते हैं काली नदी और तीस्ता नदी में हम लोग थे। तो काली नदी उत्तराखंड का जो सबसे पूर्वी क्षेत्र है वहाँ से निकलती है और ये नेपाल में जो एक नदी है तिस्ता नदी, तो यहाँ से यहाँ तक का जो क्षेत्र कहलाता है नेपाल हिमालय। आप इसको बड़े रूप में ही मैंने लिख रखा है, देखिए, ठीक हो गया। उसके बाद देखिए तिस्ता नदी जैसे यहाँ पर बहेगी और ब्रह्मपुत्र नदी जैसे बहती है असम में, असम में यहाँ पर से बहेगी, तो तिस्ता नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच का जो क्षेत्र होगा उसको हम कहते हैं असम हिमालय। इस प्रकार से हिमालय का जो प्रादेशिक विभाजन किया गया है नदियों के आधार पर इस प्रकार से किया गया है। दोस्तों बहुत ही आसान भाषा में मैंने आपको समझा दिया है, आप इसको जहाँ तक है समझ गए होंगे कि सिंधु और सतलज नदी के मध्य, देखिए आप इसको ऐसे करके लिखेंगे, कई बार एग्जाम में पूछता है, जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे लिख लीजिए, सिंधु और सतलज नदी के मध्य कौन सा हिमालय स्थित है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, कश्मीर या फिर पंजाब हिमालय, ठीक है। फिर आपके पास ऐसा क्वेश्चन बनेगा कि सतलज नदी और काली नदी के मध्य पर हिमालय का कौन सा भाग स्थित है, आपका उत्तर हो जाएगा कुमाऊं हिमालय, ठीक हो गया। फिर आएगा काली नदी और तिस्ता नदी के मध्य में हिमालय का कौन सा भाग स्थित है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, नेपाल हिमालय, ठीक हो गया। अगला आपके पास क्या आएगा कि तिस्ता नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में कौन सा हिमालय स्थित है, वह है असम हिमालय। तो इस प्रकार से देखिए जो हिमालय का जो प्रादेशिक विभाजन हुआ है इस प्रकार से हुआ है और इसी के आधार पर ये सारे नाम जो विशेष हैं वह रखे गए हैं। और उत्तराखंड, उत्तराखंड हिमालय के कुमाऊं प्रादेशिक क्षेत्र में आता है। दोस्तों याद रखेंगे, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है कि जो हमारा उत्तराखंड है वो हिमालय के किस प्रादेशिक भाग में आता है, वह आता है कुमाऊं हिमालय में। चलिए ठीक है, आपने यहाँ से यह जान लिया है कि उत्तराखंड जो कुमाऊं हिमालय में आता है वह किस तरीके से आता है और किस प्रकार से हिमालय का जो प्रादेशिक विभाजन है वह किया गया है। और यह जब हम उत्तराखंड की जो नदियाँ, नदी तंत्र पढ़ेंगे उसमें भी यहाँ तक हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपने यहाँ से जान लिया है तो आगे आपको आसानी होगी। चलिए हम बढ़ते हैं आगे। तो मैंने आपको बताया था कि जो भारत, जो उत्तराखंड की जो अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय सीमाएँ बनती हैं वह जो ऐसे बनती हैं वो मैंने आपको बता दिया, लेकिन थोड़ा सा उसके बारे में हम लोग डिस्कस अभी और करेंगे। वह हम क्या करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ वह हम डिस्कस क्या करेंगे। हम लोग आते हैं सबसे पूर्वी भाग में, मतलब जो उत्तराखंड का जो सबसे पूर्वी क्षेत्र है वहाँ वो जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा वो किससे बनाता है, वह बनाता है नेपाल से। और नेपाल में उसका आधार क्या है, नेपाल और भारत से, नेपाल को भारत से अलग करती है कौन, काली नदी। तो मैं आपको बात बताऊँ, काली नदी जो है वो उत्तरा जो पिथौरागढ़ के लिपुलेख नामक स्थान से निकलती है और वह देखिए इस प्रकार से बहते हुए बहते हुए यहाँ पर से यहाँ पर से देखिए इस प्रकार से बहते हुए जो है वो नेपाल में प्रवेश कर जाती है। और नेपाल में जब यह प्रवेश करती है तब इसका नाम पड़ जाता है शारदा, याद रखेंगे। और नेपाल में काली नदी को महाकाली नदी भी कहते हैं। दोस्तों बहुत सारी चीज़ें मैं जो बोल रहा हूँ आप वो नोट भी करते जाइए कि जब नेपाल, जब देखिए यहाँ पर से जब टनकपुर से नदी यह शारदा नदी के नाम से जानी जाती है, कहाँ से, टनकपुर क्षेत्र से शारदा नदी के नाम से काली नदी को जाना जाता है और काली नदी को नेपाल में महाकाली नदी के भी नाम से जाना जाता है। चलिए ठीक है, जो ये और यहाँ से ये बॉर्डर बनाती हुई इस प्रकार से निकलती है। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। अब देखिए एक चीज़ इसमें हम और जोड़ लेंगे, वह क्या जोड़ेंगे, देखिए ये है हमारा बागेश्वर। बागेश्वर से एक नदी निकलती है, इसका नाम है सरयू नदी। कौन सी? सरयू नदी निकलती है बागेश्वर से। और इनकी बार इसकी नदियों की जो कहाँ से निकलती है, कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है, ये सारी की सारी चीज़ें तो मैं नदी तंत्र में ही पढ़ाऊँगा। उत्तराखंड का हम भूगोल में भी जो हमारा टॉपिक है हम उसी को लेके चलेंगे। सरयू नदी बागेश्वर से निकलती है। और देखिए यह यह है हमारा चंपावत, चंपावत जिला हमारा यह है। और इस जिले में देखिए यहाँ पर आता है हमारा टनकपुर। तो टनकपुर में सरयू नदी काली नदी से संगम बनाती है। कहाँ पर? टनकपुर में। और पंच पंचेश्वर नामक एक स्थान है, यहाँ पर काली और सरयू नदी का संगम होता है। अब मैं पंचेश्वर के बारे में जिक्र क्यों कर रहा हूँ यह भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए भारत और भारत और नेपाल के बीच में एक संधि है। सन उन्नीस सौ छियानवे में एक पंचेश्वर बांध बनाने को लेकर एक संधि की गई थी। कब? उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में। पंचेश्वर बांध जल विद्युत परियोजना सन उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है, भारत और नेपाल की। और अगर यह बांध बन जाता है तो यह भारत का भी सबसे ऊंचा बांध हो जाएगा, 315 मीटर ऊंचा यह बांध होगा। वर्तमान में जो है वह टिहरी बांध है, तो ठीक है। और इसमें एक बात आप और याद रखेंगे कि जो पंचेश्वर बांध है वह बन तो रहा है चंपावत में, जो इसकी स्थिति होगी वह चंपावत में स्थित होगी, लेकिन जो इसका जो बॉर्डर छुएंगे इसके बॉर्डर पिथौरागढ़ से भी लगेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर लिख रखा है चंपावत से पिथौरागढ़, न मतलब चंपावत में तो बन रहा है लेकिन इसका जो बॉर्डर है वो नेपाल से भी टच होगा और पिथौरागढ़ से भी टच होगा। आपको ये बात याद रखनी है, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों। चलिए ठीक है, आपने यह जान लिया कि जो काली नदी है वो लिपुलेख से निकलती है और टनकपुर से होते हुए बहती है, भारत और नेपाल का बॉर्डर बनाती है। शारदा नदी के नाम से इसको टनकपुर से जाना जाता है। नेपाल में इसे महाकाली, महागंगा के नाम से इसको नहीं, महाकाली के नाम से इसको जाना जाता है। और सरयू नदी जो बागेश्वर से निकलती है, पंचेश्वर में जब वो मिलती है तो वहीं पंचेश्वर पर एक बांध बनाया जा रहा है जो कि भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में यह समझौता हुआ था और यह इसकी जो ऊंचाई होगी वह होगी 315 मीटर। और चंपावत ज़िले में इसको बनाया जा रहा है, लेकिन जो इसका बॉर्डर है पिथौरागढ़ को भी टच करेगा और नेपाल को भी टच करेगा। चलिए ठीक है, अब देखिए पूर्वी क्षेत्र के बारे में जहाँ तक हमने सब कुछ जान लिया है, अब हम लोग बढ़ते हैं उत्तरी क्षेत्र की ओर। उत्तरी क्षेत्र में तो चीन जहाँ तक है, चीन ही बनाता है उत्तराखंड से सीमा, तो यहाँ पर तो हिमालय है, सीधी सी बात है, जो हिमालय से ही इसका आधार हो जाएगा। भारत और चीन, वो उत्तराखंड और चीन से जो है क्या हो जाएगा इसका आधार, वो हो जाएगा हिमालय। ठीक है, चलिए अब लोग हम लोग आते हैं पश्चिमी क्षेत्र की ओर। तो जो पश्चिमी क्षेत्र है, जो वहाँ पर हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड का जो पश्चिमी भाग है, वहाँ से जो बॉर्डर बनता है हिमाचल और उत्तराखंड के बीच में, उसके बारे में हम लोग अब थोड़ा बहुत जान लेते हैं। तो देखिए, जो उत्तराखंड को उत्तराखंड को हिमाचल से जो अलग करता है वह है टोंस नदी। तो टोंस नदी के बारे में हम लोग थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। देखिए, जो टोंस नदी दो नदियों से मिलकर बनी हुई है, वह है एक तो है रुपिन नदी। रुपिन नदी निकलती है हिमाचल प्रदेश से, एक डोडरा क्वार नामक एक स्थान है, वहाँ से हिमाचल प्रदेश से रुपिन नदी निकलती है। और दूसरी नदी है सुपिन नदी। सुपिन नदी निकलती है उत्तरकाशी में स्वर्गारोहिणी ग्लेशियर से। मैं इसके बारे में आपको इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये एग्जाम में आती रहती हैं, इसीलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो स्वर्गारोहिणी नदी, स्वर्गारोहिणी हिमनद से निकलती है सुपिन नदी और हिमाचल प्रदेश के डोडरा क्वार नामक क्षेत्र से निकलती है रुपिन नदी। इन नदियों का संगम होता है नेटवाड़ नामक स्थान पर। नेटवाड़ नामक स्थान कहाँ है? वह है मोरी ब्लॉक उत्तरकाशी में। दोस्तों याद रखेंगे कि रुपिन और सुपिन नदियों का संगम कहाँ होता है? यह होता है उत्तरकाशी मोरी ब्लॉक में नेटवाड़ नामक स्थान पर, और यहीं से इस नाम को, इस नदी को टोंस नदी के नाम से जाना गया है। ठीक है, और यही जो नदी है यही हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड का बॉर्डर बनाती है, किस साइड से? पश्चिमी भाग से। ठीक है, अब देखिए हम लोग एक बात इसमें और जानेंगे। देखिए, जब टोंस नदी उत्तराखंड और हिमाचल का बॉर्डर बनाती है तो यह कालसी नामक स्थान पर यमुना में मिल जाती है। कौन सी नदी? टोंस नदी। देखिए यहाँ पर देहरादून है, यहाँ पर यमुना नदी से यह कालसी, यमुनोत्री नदी से यहाँ से बहती है, यमुना नदी बहती है और यह कालसी नामक स्थान पर मिल जाती है। किससे? टोंस नदी से। तो टोंस और यमुना नदी कालसी नामक स्थान पर मिल जाएंगे। और देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन आपने बहुत ही कम पढ़ा होगा, जिसको मैं आपको बता दे रहा हूँ, जहाँ से क्वेश्चन बनता है कि जब यह नदी टोंस नदी यमुना में मिल जाती है तो कुछ भाग तक यह नदी भी उत्तराखंड और हिमाचल के बीच में बॉर्डर बनाती है। आपको याद रखना है कि यमुना नदी भी उत्तराखंड और हिमाचल के मध्य बॉर्डर बनाती है। देखिए मैंने यहाँ पर लिख रखा है, यमुना नदी भी उत्तराखंड व हिमाचल के बीच में बॉर्डर बनाती है। तो दोस्तों आपने ये जान लिया होगा, सब कुछ बहुत ही अच्छे से मैंने आपको समझा दिया है। और तराई क्षेत्र के बारे में, ये तो हमारा जो दक्षिणी भाग है इसके बारे में हम लोग चर्चा भी, देखिए एक बात मैं आपको और बता देता हूँ, आज जो हम इसके इसके बाद अभी जो हम चर्चा करेंगे वह करेंगे कि जो यहाँ पर हमारी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं जो नेपाल और चीन से लग रही हैं, आज हम इनके बारे में अध्ययन करेंगे, जो हमारा अगला जो पेज आएगा। और जो इसके बाद की जो हमारी वीडियो होगी उसमें हम लोग चर्चा करेंगे कि जो भारत में, सॉरी, जो हमारे उत्तराखंड के जो पश्चिमी क्षेत्र हैं और दक्षिणी क्षेत्र हैं, मतलब ये वाले और ये वाले, यहाँ के कौन-कौन से ज़िले उत्तराखंड से मिलते हैं, किस राज्य के ज़िले उत्तराखंड से मिलते हैं, उन सब के बारे में विस्तार से चर्चा हम अगली वीडियो में करेंगे। आज हम लोग क्या चर्चा करने वाले हैं, इसके बाद हम लोग यह चर्चा करने वाले हैं कि उत्तराखंड के कौन से ज़िले चीन से मिलते हैं, उत्तराखंड के कौन से ज़िले नेपाल से मिलते हैं। सारा विस्तार में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, तो आप यहाँ से सब कुछ समझ गए होंगे। सुपिन नदी, रुपिन नदी का जो संगम होता है नेटवार नामक स्थान पर होता है। यहाँ से यह नदी टोंस के रूप में बहती हुई कालसी नामक स्थान पर यमुना में मिल जाती है। तो जब यमुना नदी यहाँ से बहती है तो यमुना नदी भी कुछ क्षेत्र तक उत्तराखंड और हिमाचल के बीच में बॉर्डर बनाती है। चलिए ठीक है। और दोस्तों ये संधि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है, बहुत बार एग्जाम में पूछ ली गई कब हुई थी, किसके मध्य हुई थी और पंचेश्वर बांध की जो ऊंचाई होगी वह कितनी होगी। चलिए ठीक है, हम बढ़ते हैं आगे। तो देखिए अब हम लोग अध्ययन यह कर लेते हैं कि चीन और नेपाल के साथ भारत के जो सॉरी जो चीन और नेपाल के साथ उत्तराखंड के कौन-कौन से राज्य मिलते हैं, मतलब कौन-कौन से राज्य स्पर्श करते हैं भारत के चीन और नेपाल को। चलिए हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग कुछ और जान लेंगे। उससे पहले हम जान लेते हैं कि जो उत्तराखंड की कुल अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है वह कितनी है। अर्थात अंतर्राष्ट्रीय सीमा देखिए चीन से ही मिलती है और नेपाल से ही मिलती है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वह उत्तराखंड की कितनी है, तो वह है 625 किलोमीटर। आपको याद रखना है दोस्तों कि उत्तराखंड की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है, 625 किलोमीटर। चलिए ठीक है। और उत्तराखंड के कितने कितने ज़िले अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, यह भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया गया है। तो उत्तराखंड के पाँच ज़िले अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, वह पाँच ज़िले कौन से हैं आपको याद रखने हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं, आप मैं से शुरू से कहता आ रहा हूं कि आप अपने दिमाग में ये मैप छाप लीजिए, क्योंकि अगर आप ये मैप अपने दिमाग में छाप लेते हैं आपको रटने की बिल्कुल भी आवश्यकता है ही नहीं। बस आप एक बार जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ एक बार पढ़ लीजिए, आपको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। क्योंकि आपको जब इन ज़िलों की स्थिति मैप में मालूम होगी ना तो आप खुद ही से सब कुछ कर सकते हैं। रट के तो आप कुछ चीज़ रटते हैं तो वो आप पाँच या दस दिन में भूल जाएंगे, लेकिन जब आप कोई चीज़ मैप से लेके पढ़ते हैं तो आप वो आपको लंबे समय तक याद रहती हैं। तो देखिए चीन की हम लोग पहले बात कर लेंगे कि चीन से उत्तराखंड के कौन-कौन से ज़िले स्पर्श करते हैं, लेकिन इससे पहले हम यह जानेंगे कि चीन की चीन की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वह उत्तराखंड से कितने किलोमीटर क्षेत्र बनाती है। तो चीन की चीन से जो हमारा उत्तराखंड है वो 350 किलोमीटर लंबी सीमा बनाता है। ये देखिए यहाँ से लग जाता है और ये बनाएगा 350 किलोमीटर लंबी सीमा, कौन से, चीन से। तो क्वेश्चन क्या बनेगा, उत्तराखंड चीन से कितनी लंबी सीमा बनाता है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा 350 किलोमीटर की। अब हम लोग यह जान लेते हैं कि चीन से कौन-कौन से ज़िले स्पर्श करते हैं। तो देखिए जो चीन से जो हमारे ज़िले स्पर्श कर रहे हैं, एक उत्तरकाशी कर रहा है, एक चमोली कर रहा है और एक पिथौरागढ़ कर रहा है। तो तीन ज़िले जो है कितने चीन से जो स्पर्श करने वाले जो ज़िले हैं वो कुल कितने हैं, तीन। दोस्तों एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा भी गया है कि उत्तराखंड के कितने ज़िले चीन को स्पर्श करते हैं या फिर चीन की सीमा को स्पर्श करते हैं या फिर चीन की अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श करते हैं? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? तीन जिले। और तीन जिले आपको याद भी रखने हैं, वो कौन कौन से हैं? उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़। अगर आपके दिमाग में मैप छपा है, आपको पता है कि जो इस साइड को ये तीन ही जिले जो है पड़ते हैं, जो कि चीन से चीन से सीमा बनाते हैं। चलिए ठीक है, आपने जान लिया है कि चीन से कौन कौन से जिले स्पर्श करते हैं। अब हम लोग जानेंगे कि जो हमारा पूर्वी क्षेत्र में जो नेपाल पड़ रहा है उससे कौन कौन से ज़िले स्पर्श कर रहे हैं और जो नेपाल और भारत का बॉर्डर है वह कितने किलोमीटर का है। तो नेपाल और भारत के मध्य जो बॉर्डर बन रहा है वह बन रहा है 275 किलोमीटर का। दोस्तों ये डेट अभी जो जितने भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना, 275, 350 एग्जाम में सब पूछी गई हैं, ये आपको याद रखनी ही है। तो हम लोग जानेंगे कि नेपाल से भारत के कितने ज़िले स्पर्श करते हैं। तो देखिए पहला ज़िला हमारा आ जाएगा पिथौरागढ़, दूसरा जिला आ जाएगा चंपावत, तीसरा जिला क्या आ जाएगा उधम सिंह नगर। तो नेपाल से भी तीन जिले और चीन से भी तीन जिले, याद करने में आपको आसानी हो जाएगी दोस्तों, दोनों के तीनों के तीन ही हैं। तो उत्तराखंड से नेपाल के तीन जिले स्पर्श करते हैं, कौन कौन से? पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर। आपको मैप के माध्यम से मैंने समझा दिया है, इससे अच्छा समझाने का तरीका और कुछ नहीं है। अब देखिए मैंने आपको यहाँ पर देखिए कुछ बना रखा है दोस्तों, इसका मतलब क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए पिथौरागढ़ में एक स्थान है काला पानी नामक स्थान। तो इस स्थान पर क्या होता है, भारत की, नेपाल की और चीन की, भारत की, नेपाल की और चीन की तीनों जो इनकी बॉर्डर हैं यहाँ पर इस स्थान पर मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गया कि उत्तराखंड के किस स्थान पर भारत, चीन और नेपाल के बॉर्डर मिलते हैं। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, काला पानी पिथौरागढ़ में। याद रखना दोस्तों, आपको देखिए मैंने यहाँ पर बना रखा है भारत, चीन और नेपाल के मध्य काला पानी नामक स्थान पर जो है वह है बॉर्डर एक साथ मिल रहे हैं। ठीक हो गया, चलिए देखते हैं आगे। अब देखिए एक बात आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि एग्जाम में कई बार देखिए चीन से हमारा पिथौरागढ़ भी जो है स्पर्श कर रहा है और चीन से नेपाल भी स्पर्श कर रहा है। तो इस प्रकार उत्तराखंड का कौन सा जिला दो देशों को स्पर्श कर रहा है? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, पिथौरागढ़। कौन कौन से जिले? चीन और नेपाल। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो हमारा पिथौरागढ़ जिला है वह किस किन दो देशों को स्पर्श करता है? चीन और नेपाल। काफ़ी बार एग्जाम में पूछ लिया गया है। तो दोस्तों आज आपको मैंने जो भी यहाँ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के बारे में जानकारी थी आपको मैंने बता दी है। अगली वीडियो में आपको यह बताऊंगा कि जो भारत का जो पश्चिमी भाग है, देखिए ये वाला यहाँ से लेकर से यहाँ तक जो अंतर्राज्यीय सीमाएं बन रही हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक जितनी भी अंतर्राज्यीय सीमाएं बन रही हैं उनके बारे में हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे अगली वीडियो में, क्योंकि एक ही वीडियो में आपको मैं सब चीज़ें बताने लगूँ तो आपको भी याद करना थोड़ा कठिन हो जाएगा, इसलिए उतना ही पढ़ेंगे जितना आपको याद हो सके। तो और दोस्तों एक बात मैं और बता दूं, हमारे चैनल में आधुनिक भारत के इतिहास की सीरीज चलाई जा रही है, जहां से आपको कंप्लीट उसमें भी कोर्स कराया जाएगा और साथ ही साथ में राजेंद्र बड़ौत जी की जो पुस्तक है उत्तराखंड समग्र अध्ययन की, उसकी भी सीरीज चलाई जा रही है, उसकी नौ सीरीज हमने कंप्लीट कर ली है।
तो दोस्तों आज के लिए आप जहाँ तक समझ गए होंगे सब कुछ काफ़ी आसान भाषा में मैंने आपको समझाया है। जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के बारे में आपको मैंने जानकारी दी है आपको वो सारी की सारी याद कर लेनी है। कुल अंतर्राष्ट्रीय सीमा थी हमारी 625 किलोमीटर उत्तराखंड की और पाँच जिले जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। कौन कौन से हैं एग्जाम में दोस्तों कभी कभी क्या होगा, आपके सामने चार ऑप्शंस रहेंगे। आपसे जैसे चार ऑप्शन क्या हो जाएंगे, जैसे एक ऑप्शन हो जाएगा उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ और एक ऑप्शन होगा आपके पास पौड़ी गढ़वाल। आपसे पूछ लिया जाएगा कि इनमें से इन चारों जिलों में से कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाता है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, पौड़ी गढ़वाल जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं बनाता है, पौड़ी गढ़वाल अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। चलिए ठीक है, इतना जान लिया। अब देखिए आपको यह भी याद रखने हैं कि कौन-कौन से जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। कौन से, उत्तरकाशी, चमोली, चंपावत और उधम सिंह नगर। पांच ही नाम तो हैं, पांच नाम तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे। चमोली चंपावत तो वैसे ही याद हो जाएंगे। देखिए चमोली चंपावत एक ही जैसे नाम है। और पिथौरागढ़ और उत्तरकाशी सबसे बड़े नाम है। देखिए पिथौरागढ़, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी तीन चार बार बोलिए आपको याद हो जाएंगे। और उधम सिंह नगर तो सबसे दक्षिण का क्षेत्र है, आप ऐसे याद या अभी ऐसे याद कर लीजिए। देखिए सबसे पूर्वी क्षेत्र है, सबसे उत्तरी क्षेत्र है, सबसे दक्षिणी क्षेत्र है, तीन नाम तो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे। और चंपावत चमोली आपको एक ही जैसे नाम है, ऐसे आप याद कर लेंगे। तो कुल अंतर्राष्ट्रीय सीमा 625 किलोमीटर, पाँच जिले अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहे हैं। और सब सर्वाधिक, और इसमें एक चीज़ और है, सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा कौन सा जिला बनाता है, तो उत्तराखंड का जो पिथौरागढ़ जिला है वही सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। आपको यह भी याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि उत्तराखंड का कौन सा जिला सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, वह बनाता है पिथौरागढ़, क्योंकि यह नेपाल से भी बना रहा है और यह चीन से भी बना रहा है। उसके बाद हमने जाना है कि सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा हो गई किसकी, पिथौरागढ़ की। ठीक हो गया। देखिए मैंने दोनों जगह यहाँ पर लिख दिया है ताकि आपको बार बार रिपीट हो सके, ताकि आपको याद हो जाए। और नेपाल से जो उत्तराखंड का बॉर्डर बन रहा है वो बन रहा है 275 किलोमीटर और चीन से बन रहा है 350 किलोमीटर। और जो यहाँ पर जो हमारा काला पानी नामक स्थान है, यहाँ पर तीनों देशों के बॉर्डर मिल रहे हैं, भारत के, चीन के और नेपाल के। और जो हमारा पिथौरागढ़ जिला है वह नेपाल व चीन दो देशों के साथ अपनी सीमा बना रहा है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने संपूर्ण अध्ययन कर लिया है। जो जो चीज़ें इसके बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ लेंगे। जो जो चीज़ें यहाँ से छूट रही हैं वो चीज़ें क्या छूट रही हैं, वो चीज़ें यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो हमारा बॉर्डर है इनको स्पर्श करने वाले राज्य, क्योंकि एक वीडियो में सब कुछ पढ़ाना काफ़ी, मैं पढ़ा भी पढ़ा तो दूंगा दोस्तों, लेकिन आपको वो चीज़ें याद नहीं हो पाएंगी और वीडियो भी काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ। आज के लिए इतना ही। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही।